Google यह चाहता है कि आप जो वेबसेट का स्ट्रक्चर बनाए उसके जो URL बनेंगे वो human friendly होने चाहिए, मतलब यह कि वो पढ़े जाने चाहिए, वो readable होने चाहिए, क्यूंकि अगर आप अक्सर वेबसेट बेसना के URL देखते हैं, तो यह वो URLs हैं जो system तो समझ सकता है, लेकिन user नहीं समझ सकता है, तो इन URLs में होता यह है कि system जो भी CMS यूज़ किया है, जो भी software developer ने website बिनाने के लिए, वो अपनी understanding के लिए page ID assign करता है हर page को, और उसको number assign करते हुए, वो यह करता है कि हर page को एक number से याद रखता है, अब system तो उस चीज़ को समझ सकता है, लेकिन इनसानों के लिए बड़ा मुश्किल है कि ऐसे वो pages को याद करें, और उनको याद रखे Google यह चाहता है कि आप इनसानों के लिए, इनसानों से पढ़े जाने वले URLs develop करें, तो जैसे कि आप लेक्सकते हैं कि यह जो pages आपको नजर आ रहे हैं, अगर यह pages को मैं नाम के साथ लिखूँ, तो left side में page IDs हैं, जो कि ठीक है, system के लिए, वो readable भी होंगे, वो चलेंगे भी, उसके pages आपके exist भी करेंगे, लेकिन वो इनसानों के लिए बेतर नहीं हैं, और चुके वो इनसानों के लिए बेतर नहीं हैं, तो Google भी उसको importance नहीं देगा, Google यह कहता है कि आप बजाए इसके क्या page IDs दें, आप जैसे कि आगे मैंने अपनी website के आगे वो brands के नाम लिखे हैं अगर मेरी mobile की website है, तो abcmobiles.com slash page ID लिखने की बजाए मैं brand का नाम लिख रहा हूँ, इसमें Samsung, Apple या Huawei या और भी कोई company या और भी कोई page है, उसका नाम आना जरूरी है, इससे क्या होता है, इससे Google आपकी website को भी understand कर लेता है, और user भी आपकी website को understand कर लेता है, तो अगर हम प page के नाम से जुड़ा हुआ था, जैसे आप URL बढ़ाते चले जाएंगे, यानि कि आप pages के लेवल बढ़ाते चले जाएंगे, वो slash के बाद page का नाम add होता चला जाएगा URL के अंदर, लेकिन make sure यह करें कि URL sense बनाए, और sense बनाने के लिए सबसे important बात यह है, URL पढ़ा जा सके अगर वो page IDs के तोर पे बढ़ता चला जा रहा है, तो वो system को समझ आ देगा, पर वो लोगों को समझ नहीं आएगा, इसमें एक important चीज यह है, कि आपको, यह जो चुकि आप नाम लिख सकते है, आप URLs के अंदर, तो Google आपको यह recommend करता है, कि एक या एक से ज्यादा मतलब कि दो, आप keywords भी add कर सकते हैं, आपको यहाँ पर याद आना चाहिए, कि keyword research हमने बड़ी detail में पड़ी थी, और हमने हर page के लिए, एक keyword का group assign किया था, तो जिससे आप यह देख सकते हैं, कि in, हर page पे एक नाम है उसका, और जिन नाम basically keyword based, keyword oriented name हो सकता है, जैने कि keyword की base पे नाम लि URL भी लिखे जा सकते हैं, so example मैं अगर लूँ, अगर मेरी एक simple website है, उसमें जिससे services का नाम services है, और consulting का नाम consulting है, तो यह भी ठीक है, यह readable तो हैं, लेकिन यह keyword friendly नहीं है, so हम इसको keyword friendly कैसे बना सकते हैं, मैं अगर example दूँ, mobile website की, क्योंकि हम इस पूरे course में mobile की एक मिसाल ले है, वो तो वही रहेगा, लेकिन अगर आपका phones का page है, तो आप बजाए इसके क्या phones लिखें, आप mobile phone लिख सकते हैं, mobile phone, phone से बहतर word है, क्योंकि लोग phone तो सर्च करी रहे होंगे, बट mobile phone भी लिखके सर्च कर रहे होंगे, तो आपका वहां पर एक keyword add हो गया, phones के अगर आग चेंज करके, आप हरायरी की वही रख सकते हैं, लेकिन उस page का नाम keyword से friendly बना सकते हैं, आपको पता हो के लोग क्या सर्च कर रहे हैं, उस page क्यों से keyword आपने assign किये हुए हैं, और उन keyword में से सबसे important keyword, या सबसे अच्छा keyword क्यों सा हो सकता है, आप उस page का नाम भी रखें, उस खाली phone का page देखना, उसकी एक sense बनेगी, लेकिन mobile phone देखना उसकी एक better sense बनेगी, अगर खाली prices का page है, मुझे नहीं पता ये कौन सी prices हैं, लेकिन मैं mobile phone prices लिखूँ, तो अब मुझे ज़्यादा clear है, कि ये mobile phone की prices हैं, नाकि सिर्फ prices हैं, एक example मैं आप code देना चाहूँगा, ताकि आपको थोड़ा सा mobile phone से हटके भी समझाए कि ये कैसे होता है, मैंने dentist की example ली, जिस तरह से dental clinic होता है, अब लोग जब सर्च करेंगे, या या वो dentist लिखेंगे, इस तरह से related keywords लिखेंगे, तो एक फर्जी example मैं आपको देता हूँ, कि अगर आपका वही business है, और उसके same services हैं, तो उसको सिर्फ services ना लिखें, वो dental services लिख सकता है, क्योंकि जब लोग सर्च करेंगे, उस हाली services नहीं सर्च करेंगे, वो actually dental services सर्च करेंगे, क्योंकि ये target audience हाँपकी, आपका dental या dentist का नाम लिखेंगी, अब चूँके मैंने keyword research की, उसमें पता चला कि dental services एक services रख है, ताके वो URL में भी उसका नाम repeat हो जाए, या मेरा keyword repeat हो जाए, इसी तरह से, अब मेरी एक service है, dental consulting की, तो अब सिर्फ मैं consulting क्यों लिख हूँ, अगर मैं consulting दे रहा हूँ dental के लिए, और लोग भी अगर consulting सर्च करेंगे, तो dental consulting लिख कर सर्च करेंगे, तो ये भी हमारा keywords हा, जो मैं चाहूँगा कि dental consulting की उपर optimize हो, और इस page ची उपर optimize होने का मतलब यह है कि इसका title, description, इसकी density, वो सब चीज़े हम on page में पढ़ चुके हैं, लेकिन इसका URL भी dental keywords के साथ जुड़े होना ज़रूरी है, तो मैं इस dental consulting का नाम भी dental consulting इसलिए रखूँगा, क्योंकि ल dental treatment planning बेतर word है, ना कि सिर्फ आप planning यूज़े हैं, आप about us की बजाए, अगर आप about dental clinic लिखे हैं, तो ज़्यादा बेतर word है, उससे ज़्यादा sense बन रही है, ना सिर्फ users के लिए, बलके Google के लिए भी, in short, आपको जितनी भी websites बनानी हैं, या जितनी website अपने लिए, या client के ल restaurant करना है, और उसको page by page optimize करना है, या ensure करने के लिए, जो आपने keyword research किये हैं, वो ना सिर्फ on page पर optimize हों, बलके URL भी उसके properly structure के अंदर reflect हो रहे हो, या ना सिर्फ user देखते हैं, बलके या Google के लिए भी बड़ा helpful होता है.